नमस्कार में हुनी वेधिता मरंड दिवस को भी किसी पर्व या त्योहार की तरह मनाएं कहीं न कहीं अटल जी की ये बात राश्टवादी कॉंग्रेस पार्टे यानि NCP के कद्दावर नेता देवी दास त्रिपाठी के जिंदगी पर पूरी तरह चरितार्थ होती हैं जिन्होंने दो जन्वरी को ही दुनिया को अलविदा कह दिया उनका निधन कैंसर जैसी घातक बीमारी के वज़ह से हुआ डीपी त्रिपाठी को पता था कि उन्हें कैंसर है लेकिन इसके बावजूद वो आम कैंसर पीडितों की तरह नहीं थे वो जब तक रहे जिन्दा दिली के साथ जिन्दिगी को जिया डीपी त्रिपाठी की इसी जिन्दा दिली के बारे में उनके पत्रकार साथ ही हेमंत शर्मा ने बताया कि उन्हें जब पता चला कि कैंसर है तो उन्होंने दोस्तों को पाठी तक दे दी DP तृपाथी जिसने मौत को भी जश्न में बदल दिया DP तृपाथी जिसने जब तक जिया खुल कर जिया DP तृपाथी जिसने कैंसर होने पर दोस्तों को पाटी दे दी और कहे गए कल अस्पताल में भरती होना है फिर क्या होगा पता नहीं कैंसर से लड़ने के बाद दो जनवरी को DP तृपाथी का जब सरसट साल के उम्र में निधन हुआ तो युद्ध में अयोध्या जैसी लोगप्रिय किताब लिखने वाले वरिष्ट पत्रकार हेमन शर्मा ने उनके साथ बिताए दोस्ती के पल को साजह करते हुए जो बताया वो हैरान कर देने वाला था उन्होंने बताया देवी दास्त्रिपाथी यानि मित्रो के DPT के अंतिम संसकार से लोट रहा हूँ मनुदास है यारो का यार चला गया पर ये सोच तो DPT के सुभाव के खिलाव है बीते तीन साल से वो मौत की आहट सुन रहे थे और उस आहट को लगातार उत्सव में तबदील कर रहे थे हर रोज उनकी मौत से ठन रही थी लेकिन मित्रों के साथ चन रही थी उनके याराना और उनकी बैठकी को ये आहट भी रोक नहीं पाई आज बहुत कुछ याद आ रहा है पत्रकार हेमंच शर्वा ने साल 2016 की एक घटना का जिक्र करते हुए बताया वो साल 2016 की सर्दियां थी DPT का फोन आया हेमंच जी परसो मित्रों के साथ रसरंजन है वीना को भी लाईएगा कोई 15-20 मित्र है कुछ मित्र नेपाल और पाकिस्तान से भी आ रहे है लिखिये पहले आप भूल जाते हैं मैंने कहा आऊँगा उन्होंने कहा पहले लिखिये मैंने पूछा अबसर क्या है उन्होंने कहा बहुत रोज से बैठी की नहीं हुई है मैं अपने पत्नी के साथ गया पुष्प गुच के साथ या दाश्ट पर जोर डाला तो पाया कि DPT का जंदिन तो सर्दियों में ही होता है वही होगा सांसत के नाते फिरोज शाहर रोड के उनके बंगले पर आयोजन था विदेश सचिप जैशंकर अशोक वाजपेई पुषपेश पंत नेपाल के समाजबादी नेता प्रदीब गिरी और पाकिस्तान की कोई शायर थे वहाँ जाकर पता चला डीपीटी का जन्म दिन नहीं है बतरस, रसरंजन और भोजन के उपरांद जब लोटने को हुआ डीपीटी स्वभाव के मताबिक गाड़ी तक आये मेरे मन में जिग्यासा ने जोर मारा क्या आपने बताया नहीं ये उत सब किसलिए मैंने सोचा था आपका जन्म दिन होगा उन्होंने कहा आपको बता सकता हूँ मुझे कैंसर हो गया है कल अस्पताल में भरती होना है फिर क्या होगा बता नहीं इसलिए सोचा अस्पताल जाने से पहले दोस्तों के साथ शान गुजरे मैं सन रह गया रास्ते भर सोचता रहा आखिरी आदमी कैसा है उनकी विद्वता, यादाश्ट और वक्तरिता का लोहा तो मानता ही था आज मौद के प्रती उनकी दृष्टी का भी लोहा मान गया पत्रकार हेमन शर्मा ने बताया कि जिसे modern society में cocktail कहते हैं डीपी त्रिपाठी उसे रसरंजन कहा करते थे डीपी त्रिपाठी के स्कूली शिक्षा के बारे में बताते हुए हिमनशर्मा ने कहा अपनी शाररिक कमजोरी को अपनी काबिलित बनाना कोई उनसे सीख सकता है उनकी दोनों आखे खराब थी स्कूल में इस शाररिक कमी का लड़कों ने उपहास बनाया फिर उन्होंने स्कूल जाना बंद किया भीतर ही भीतर कसकते चले गए बहां उनके पिता की चाय के दुकान थी उसी दुकान पर बैठ कर उन्होंने समाच का अध्यान किया फिर सीधे आठवी में दाखिला लिया महराश्ट्री से अंसीपी सांसद रहे डीपी तुरुपाठी ने राजुसभा में अपने अंतिम भाशन में हफीज होश्यारपुरी के हवाले से कहा था महबत करने वाले कम न होंगे तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे पत्रुकार हेमन शर्मा ने डीपी तुरुपाठी को याद करते हुए बताया यही जिन्दा दिली उनकी पहचांग थी उन्होंने जिन्देगी का एक एक लमहा जिया खुद को बनाया समारा और अपने समाज को भी परिश्कृत किया डीपी टी अपना पार्थिव शरीर छोड़ गए हैं पर स्मृतियों में सदैब जीवित रहेंगे टी डीप 340 Mr. Chairman, sir I thought that today I should begin with Bahadur Shah Zafar but then later I came to the conclusion that it would be better describing the present situation if I begin with Kalidas Kalidas Raghuvansh ke Pancham Sarg mein lihtte hai कि Raja Raghuv सब कुछ दान करके गरीब हो गए उनके पास कुछ नहीं बचा तो कह रहे हैं जो आपकी स्थिति ये है वो सबसे अच्छी और आदर्श स्थिति है जैसे कि देवतानाद्वारा पिये जाती हुए चंदर्मा की कलाओं का ख्षय उसकी वृद्ध से जादा श्रेशकर होता है कालिदास का श्लोक है स्थाने भवाने का नराधि पहसन अकिंचनत्तम मखजम्यनक्ति परयाय पीतस स्यसुरेर हिमान्शो कलाक्षय श्लाग्यतरो ही वृद्धि मतलब इसका ये है कि प्राप्ति से बेहतर त्याग होता है और आज मैं आपका समय अपने बारे में बात करके या अपने निता श्री शरत पवार के बारे में बात करके नहीं नश्ट करूँगा वो तो सब किताबों में लिखा हुआ है मीडिया में है लेकिन जीवन में राजनीति के पचास वर्ष पूरे करने के बाद उननीस सो और सट जब दसवी में पढ़ता था तब पहला प्रदर्शन किया आज दो हजार इठारा है लेकिन मुझे वो दिन याद आता है सभापती जी जब मुझे साड़े चार महीने भूमिगत संघर्ष करने के बाद इमर्जनसी में लाल की लेके में जाच के बाद तिहार ले जाया गया तो सुबह साड़े चार बजे वहाँ मेरा स्वागत करने वाले व्यक्ति आज इस सदन के नेता है श्री अरुन जेटली जिन्होंने चार बजे कहा आगे बहुत देर से इंतजार था बैठो बैठो तो ऐसा साथ रहा है मैं आप सभी का भारी हूँ अद्यक्ष महोदे उपसभापती कुरियन साहब का तमाम नेताओं का समय बचाने के लिए नाम नहीं ले रहा हूँ और तो यबचाने का लुट रहा रहा है बचाती टो अदेग मेरून है तो में अद्यक्ताओ स्वेत्टी तो कि में उिकल ए्शमेशन लेश संदोरे लुट वह लेविमेंयों को यह रहा है अवी बहूंप जुट रहाज प्युट Chinese poet, Thomas Trondström, who got the Nobel Prize for literature. His one sentence is very relevant when you analyse the functioning of this House and Parliament in general and democracy. Truth needs no furniture. This is the sentence. At times truth is bare and stark. why I say this in the last six years roughly 48 percent of the time of the house during all these sessions that I have said was vested in disruption disruption as us kind of a semi-permanent strategy should not be allowed look at the house of Commons there is no adjournment for a single day house of lords it is unimaginable we have to make certain arrangements for that mr. chairman sir those who do not enter the well should be looked after well by you second point is that in the last six years the woman's issues have not been discussed seriously and you just pointed out that women members are merely eleven point seven percent why we cannot give more time to them when they are speaking then I have couple of suggestions about certain subjects which had not been discussed at all they are not discussed that is judiciary I gave two notices we never discussed judiciary why are we so shy of discussing judiciary in general media then there is another point in a country where Kamsutra was written and Vatsayan was described as a Rishi Ajanta Elora and Khajra Ho and all parliament has never discussed sex in a dignified and decent way why we are scared there are two great leaders of India Mahatma Gandhi who discussed sex in his own way dr. Ramanohar Lohia he is the last who discussed and wrote about sex especially in association with women's rights Lohia Jika Prasiddha Lekha Lohia Rajnavali Khand Paanch mein padhli jiye yoni shuchita aur narnari sambandh yeh Lekha according to one study in the next five years about million young Indians are going to die of sexual diseases and the parliament is scared of discussing this why I admire two members of both houses one Shri Rajiv Gowdha of this house and Shri Shashi Tharoor of Lok Sabha who tried to raise these questions these are important matters now I will not take much time however I will certainly talk about this august house when I think of these 50 years of my life I have been I got to learn many things in this house and affection of many leaders many leaders of the country which is now written in books from I mean Shri Atal Bihari Bajpayee to after all I had the privilege of being cellmate of Nanaji Deshmukh for few few days and then we were together so many during the emergency and then after the emergency I got so much affection of that is because of democracy runs on the basis of a human relationship that is what is most important in a democracy and in a democracy and in I will just point out about my when I felt that was the best day though this was during a tragedy which was my best day in Rajya Sabha that was in 2013 23rd of August when this house unanimously passed condolence resolution about about again about Narendra Dabholkar the great russianist who was murdered by obscurantist forces he was killed on 20th august 2013 and I'm great grateful to the then leader of the acquisition who is now leader of the house Shri Arun JT and then the treasury benches we all UP especially the congress party that everybody unanimously editorials were written in national press about my role as coordinating this that was the best which was a sadist saddest was there was a debate about beauty in this house some wrong words were used perhaps so I wanted to take it to a higher level and quoted Kalidas some of the lady members who are now one of them is on the treasury benches this I stop it stop it stop this discussion it is gender bias how can quoting Kalidas become gender bias then you cannot quote Valmi ki you cannot quote any poet Homer or anyone so today I that will be my last point talking about beauty because I'm going to talk about end with the beauty of Rajya Sabha how it comes so that two dimensions of poetry which come to my mind now about beauty one is of course from Ram Charit Manas of Tulsi Das when Ram looks at Sita for the first time what he thinks Sita is and Tulsi Das writes Sundar ta kah sundar karai shavi griha deep shikhaji mi marai she makes beauty more beautiful as if a lamp is lit in the room full of paintings that's beauty making beauty more beautiful and the last which is written in Sanskrit kshane kshane yan namata mupaiti tadeva roopam ramaniyata adya one that acquires newness at every moment is beauty and Rajya Sabha acquires newness every two years new members come so I wish all the best for the new members that beauty finally Mr. chairman sir thank you I continue to serve the country and the nation I will be failing in my duty if I don't say that how our party takes decision we had one seat in Maharashtra we collectively decided we will give it to a woman this time then we decided that let us renominate Vandana Chauhan who had been mayor of Pune who is a very educated cultured woman and good parliamentarian so every political party should follow this and give chance to women first so women first should be the principal thank you thank you and in the end Mr. Chairman I would quote Hafiz Hoshyarpuri with happiness mohabbat karne wale teri mehfilme lekin hum thank you thank you Tripadji we'll be we'll be missing you in the house but you said rightly about beauty but I just want to add beauty if you combine with duty then the country will become mighty that has to be understood